Hello everyone, myself Hemant Umre, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है आपको क्वालिटी एजुकेशन, वो भी भैया फुल कोर्स कंटेंट के साथ। सर कोर्स कंटेंट जो CBSE ने आपको दिया हुआ है सर, वो पूरा कोर्स कंटेंट आपको मिलता है पूरा का पूरा यहां पे, और जो उनने डिलीटेड पार्ट कर दिया है वो भी आपको मिलने वाला है, क्योंकि सर वो अभी जेई में आ रहा है और वो अभी कहां पर आएगा, नीट में आएगा सर। तो सब कुछ प्रोवाइड करता है आपको Magnet Brains. और जैसा कि अपनी कहानी चल रही थी, क्लास 12th की Chemistry चल रही थी और सॉल्यूशन चल रहा था, और जिसमें अपन देख चुके थे क्या, Ideal solution. Ideal solution क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया था। Ideal solution में क्या देखने को मिला था ये भी मैंने बता दिया था। वो ideal solution जो किसको ओबे करते हैं, राउल्ट्स लॉ को। राउल्ट्स करके एक साइंटिस्ट थे, उनने अपना एक नियम और कानून दिया था। वो नियम कानून को जो व्यक्ति चुपचाप ऐसे मान लेता था उसको हम कहते थे भैया वो Ideal solution है। जो नहीं मानता था, जो अपने एकदम टशन में चलता था, अपन कहते थे वो आइडियल नहीं है। फिर आइडियल की कुछ विशेषताएं बताई थी कि Ideal solution दिखता कैसा है, उसकी क्या कंडीशन होनी चाहिए, यह सब अपना हो चुका था। तो सर आज क्या, आज भी एक धमाकेदार चीज बताने वाला हूं। आज देखेंगे graph related to ideal solution, कि Ideal solution जो था सर उसका ग्राफ कैसे बनता है। लेकिन सर ग्राफ दो चीजों के बीच में बनता है। मानता हूं आपका ग्राफ Ideal solution का है, लेकिन ग्राफ दो चीजों के बीच में बनता है। तो सर वो कौन सी दो चीजें हैं जिसपे आप <coughs> सॉरी ग्राफ प्लॉट करने वाले हैं? मैंने कहा बात तो सही कह रहे हो, तो बता देते हैं सर कौन सी दो चीजों के बीच में ग्राफ बनाना है और किसको लेके ग्राफ बनाना है। चलिए चालू करते हैं सर अपना <coughs> बढ़िया सा लेक्चर जिसका नाम है graph related to ideal solution. अब इस, तो आज अपन देखेंगे सर वेपर प्रेशर और मोल फ्रैक्शन के बीच का ग्राफ। कौन सा देखेंगे सर? वेपर प्रेशर और मोल फ्रैक्शन के बीच का ग्राफ। अच्छा सर वेपर प्रेशर, ओके, हाँ सर पढ़े तो हैं हम लोग ने वेपर प्रेशर के बारे में। अब ये वेपर प्रेशर किसकी बात कर रहे हैं वो जरा देखना पड़ेगा। तो चलिए पुरानी यादों को ताजा करते हैं। कुछ कुछ सर आपने पढ़ाया था, मैंने कहा हाँ बाबू पढ़ाया था। चलो ये मान लो एक बीकर है, मान लिया, चलो, और इसमें अपना पानी है, मतलब सॉल्वेंट है, तो भैया ब्लू है पानी पानी है ना। पिछली क्लास में आपने देखा था कईयों के दिल टूट गए थे, मतलब बॉन्ड टूट गए थे सर, कहीं और चले आते। तो फिर मैंने गाना भी गाया था आप लोग के लिए, गाया था कि नहीं गाया था? बस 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 बिल्कुल वही। चलिए सर इसके ऊपर प्लेट ढक दें।
ये प्लेट ढक दी मैंने, ठीक है। अब इसके बनेंगे सर क्या? वेपर्स। क्या बनेंगे सर? वेपर्स बनेंगे। सीधी सी बात है सर, पहले हीट तो कर दो तब तो वेपर बनेंगे। मैंने कहा हाँ भाई सॉरी सॉरी, ये अपन ने क्या कर दिया? हीट कर दिया। तो भाई के वेपर्स तैयार हो गए होंगे कुछ इस तरीके से, दिख रहा है, ये वेपर्स तैयार हो गए। अब ये वेपर्स क्या कर रहे होंगे सर? एक प्रेशर लगाएंगे, किस पे? प्लेट के ऊपर। लेकिन क्या सर अभी इसको वेपर प्रेशर कह देंगे? मैंने कहा नहीं भाई, यहां एक मैंने मशीन लगाई है, वो मशीन क्या करेगी? प्रेशर मेजरिंग डिवाइस है। शुरुआत में अपन इसको वेपर प्रेशर नहीं बोलेंगे, लेकिन एक समय के बाद जब इक्विलिब्रियम आ जाएगा और वेपर प्रेशर कांस्टेंट आ जाएगा तो उसकी वैल्यू आ जाएगी सर कितनी? उसकी वैल्यू आ जाएगी पी नॉट ए। अच्छा सर पी नॉट ए क्यों? क्योंकि भैया ये बात थी सॉल्वेंट की। किसकी बात थी बेटा? सॉल्वेंट की। और सॉल्वेंट को अपन किससे डिनोट करते हैं? ए से। किससे डिनोट करते हैं? ए से। और सर पूरा का पूरा सॉल्वेंट था, सॉल्वेंट का ही दबदबा था, सिर्फ अकेला सॉल्वेंट था, इसलिए भैया क्या कहेंगे? Pure vapour pressure of A which is P naught A. मैंने कहा ठीक है सर, ये बढ़िया था, <coughs> एक नंबर सर, एक नंबर। अब भाई के दूसरे भाई को बुला लेते हैं, एक छोटू सा कंटेनर ले लें। आप लोग गुस्सा हो जाते हो सर बार बार भाई को एक छोटा कंटेनर क्यों ले लेते हो? मैंने कहा कि भैया बस सॉल्यूट है ना, और सॉल्यूट जो होता है भैया वो छोटे से कंटेनर में ही होता है। चलो भाई अब इसमें भी कोई ना कोई लिक्विड ही रहेगा, तो लिक्विड रहेगा तो भाई उसको भी अपन ऐसा ब्लू ब्लू कर देते हैं, अच्छा लगेगा। ठीक है सर, इसको भी आग लगा दो सर, लगा देते हैं सर। <coughs> और ये है क्या सर? ये सॉल्यूट है। और सर सॉल्यूट को बी से डिनोट करते हैं और ऊपर से सर ये वॉलेटाइल सॉल्यूट है, मतलब इसके वेपर्स बनेंगे। मैंने कहा ठीक है सर, बहुत बढ़िया बात, ये बताना जरूरी है क्योंकि जो वॉलेटाइल होता है उसी के वेपर्स बनते हैं, नहीं तो वेपर्स बनते नहीं। मैंने कहा ओके ठीक है सर, तो चलिए सर इसके वेपर्स बना दो। मैंने कहा ये लीजिए, ये वेपर्स बन गए। अब ये वेपर्स ने फिर ऊपर एक फोर्स लगाया होगा, किसके ऊपर सर? प्लेट के ऊपर। तो सर प्लेट के ऊपर एक मशीन लगा दी हमने, जिसको हम कहते हैं प्रेशर मेजरिंग डिवाइस। उस पर कुछ वैल्यू <coughs> वैल्यू आई होगी, वो वैल्यू कैसी आई होगी सर? प्रेशर की वैल्यू आ रही होगी। अब प्रेशर की वैल्यू तो आ रही होगी, ये बात तो मैं भी समझ रहा हूं, लेकिन कैसी सर? क्या वो वेपर प्रेशर की वैल्यू आ गई? मैंने कहा अभी नहीं, अभी उसको पहले कांस्टेंट होने दो, पहले उसकी वैल्यू को कांस्टेंट होने दो। जब वो वैल्यू कांस्टेंट हो जाएगी ना वेपर प्रेशर की, तब हम बोलेंगे वो आ गया है क्या सर? पी नॉट बी, मतलब pure vapour pressure of B. हमने कहा ठीक है सर, मतलब इंडिविजुअली जब दोनों को हीट करेंगे तो ये आ गया इसका प्योर वेपर प्रेशर और ये आ गया इसका प्योर वेपर प्रेशर। ये प्योर वेपर प्रेशर सॉल्वेंट का है, ये प्योर वेपर प्रेशर सॉल्यूट का है। अब हमने कहा सर दोनों को बाथ टब में डाल दो। सर बाथ टब क्यों बोल रहे हो? क्योंकि सर सॉल्यूशन बनाना है, और अगर सॉल्यूशन बनाना है तो भैया बड़ा सा लगेगा आपको कंटेनर, ये लीजिए बाथ टब आ गया आपका। अब बाथ टब आ गया तो भैया इसमें डाल दीजिए, ये लीजिए।
और अब इसमें मिला दीजिए सॉल्यूट सॉल्वेंट दोनों मिला दीजिए। तो मैंने कहा ये लीजिए सॉल्वेंट आ गया है ना, और सॉल्यूट को भी ले आते हैं। सॉल्यूट को कौन से कलर से बता दें, इससे बता देते हैं। ये थोड़ा सा डार्क कलर ले लिया मैंने, ये सॉल्यूट हो गया। ठीक है सर, इसको भी आग लगाओ। मैंने कहा लगानी पड़ेगी, बिना आग के तो कोई काम होता नहीं है। लेकिन अब ये अपना सॉल्यूशन है, ये मैंने आग लगा दी। <coughs> क्या है ये अपना, ये अपना सर सॉल्यूशन है, और सॉल्यूशन के अंदर सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट होता है, that means A plus B, A plus B. मैंने कहा ओके। अब भैया जैसे इसको भी हीट किया तो इसके भी वापस बनेंगे, दोनों उड़ने चालू हो गए। कौन कौन, सॉल्यूट सॉल्वेंट दोनों उड़ने चालू हो गए। फिर मैंने ऊपर एक मशीन लगाई, यहाँ पे भी प्रेशर मेजरिंग डिवाइस, उसने कुछ प्रेशर बताया, सर सर प्रेशर आ गया, पांच आ गया। मैंने कहा रुको जा थांबा, अभी इक्विलिब्रियम में आने दे। फिर वो बढ़ के सेवन हो गया, सेवन के बाद वो बढ़ के नाइन हो गया, नाइन के बाद <coughs> वो बढ़ के टेन हो गया, और टेन पे गाड़ी रुक गई। थोड़ी देर तक और देखता रहा देखता रहा, अरे सर टेन पे रुक गई, मतलब वो आ गया सर उसका वेपर प्रेशर, कांस्टेंट हो गई वैल्यू। मतलब यहां से जो आएगा उसको अपन कहेंगे पी सॉल्यूशन। क्या कहेंगे सर, पी सॉल्यूशन, मतलब वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन। क्या कहेंगे sir, vapour pressure of solution. और जिसकी वैल्यू क्या होती है sir, PA plus PB. यही होती है क्या नहीं होती, PA plus PB. PA क्या है बेटा, partial vapour pressure of A in the solution. PB क्या है, partial vapour pressure of B in the solution. बात समझ पा रहे हैं? मतलब पीए पीबी इन दोनों से अलग है, क्योंकि ये कब आता है जब वो प्योर रहता है, ये कब आता है जब वो प्योर रहता है। लेकिन जब सॉल्यूशन बन जाता है तो जो ए के वजह से वेपर प्रेशर लगता है जो कि कम होता है किससे, पी नॉट ए से, उसको अपन कहते हैं पीए। और जब सॉल्यूट की वजह से वेपर प्रेशर लगता है सॉल्यूशन के अंदर, उसको अपन क्या कहते हैं, पीबी। और दोनों को प्लस कर दो तो आ जाता है पी सॉल्यूशन या फिर पी टोटल। इतनी बात क्लियर है पक्का? सर ये वो कहानी थी जो कहानी मैं आपके सामने बता चुका था। क्लियर है बात? <coughs> पक्का, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो अब बनाएंगे सर ग्राफ, अब बनाएंगे ग्राफ, टेंशन बिल्कुल मत लो, मैं हूं ना, बस ठीक है, आ जाओ। चलिए सर, तो अब ग्राफ बनाने की बारी, ये बने रहने दो सर, जरूरत पड़ती रहती है उसकी, ठीक है। ये लो सर, इधर क्या लेंगे, इधर लेंगे हम वेपर प्रेशर। इधर क्या लेंगे हम, वेपर प्रेशर। मैंने कहा किसका वेपर प्रेशर लोगे सर? सर यहां पर तो हमारे पास चार चार वेपर प्रेशर है, pure vapour pressure of A, pure vapour pressure of B, partial vapour pressure of A, partial vapour pressure of B. तो हमने कहा भैया इधर पे हम लेंगे पार्शियल वेपर प्रेशर, ठीक है। मैंने कहा वेरी गुड सर, आप पार्शियल वेपर प्रेशर ले लो, लेकिन वो भी दो के हैं, पीए पीबी। तो उन्होंने कहा <coughs> अभी पीए को ले लो। मैंने कहा ठीक है सर, तो अभी ले लेते हैं पीए को।
ओके, कोई दिक्कत? ठीक है। मैंने कहा सर इसका रिलेशन तो आपको मोल फ्रैक्शन के साथ देखना था, किसके मोल फ्रैक्शन के साथ? तो सर अगर मैंने पीए लिया है, जब मैं एक ही बात कर रहा हूं तो भैया किसका मोल फ्रैक्शन होगा? एक्सए होगा। मैंने कहा हाँ वो भी सही बात है, तो यहां पर अपन ले लेते हैं सर एक्सए। <coughs> क्या ले लेते हैं सर? एक्सए। हमने कहा ठीक है सर, यहां पर पीए की वैल्यू बढ़ेगी और यहां पर एक्सए की वैल्यू बढ़ेगी, पक्की बात है, ठीक है सर। सर एक्सए की मिनिमम वैल्यू कितनी होती है? सर आपने पढ़ाया था कि XA is the mole fraction और मोल फ्रैक्शन की मिनिमम वैल्यू होती है जीरो, मतलब इधर पे कितनी होगी? जीरो। और मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है सर? मोल फ्रैक्शन वन से ज्यादा नहीं हो सकता, वन से ज्यादा नहीं हो सकता, तो यहां पर वैल्यू कितनी हो गई? वन हो गई। कितनी हो गई सर? वन हो गई, मतलब जीरो से लेकर वन तक वैल्यू जाएगी। ठीक है sir, very good sir, thank you so much. अब सर <coughs> राउल्ट्स लॉ ने एक बात कही थी, राउल्ट्स लॉ ने कहा था किसी भी लिक्विड का जो पार्शियल वेपर प्रेशर होता है वो प्रोडक्ट होता है उसका प्योर वेपर प्रेशर इनटू उसका मोल फ्रैक्शन। पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? हाँ सर बिल्कुल यही कहा था राउल्ट्स लॉ ने, किसी भी लिक्विड का जो पार्शियल वेपर प्रेशर होता है वो प्रोडक्ट होता है किसके? उसके pure vapour pressure into mole fraction. मतलब अगर मोल फ्रैक्शन बढ़ेगा तो डेफिनेटली पीए की वैल्यू भी बढ़ेगी, बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? सीधी बात है सर। और सर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो ग्राफ कैसा बनेगा? Straight line. कैसा ग्राफ बनेगा सर? स्ट्रेट लाइन बनेगा। मतलब सर यहां पर तो जीरो वैल्यू होगी। क्यों जीरो होगी? क्योंकि सर एक्स ए जीरो है। कौन जीरो है? एक्स ए। और जब मैं यहां पर जीरो रख दूंगा तो जीरो इंटू कुछ भी कितना हो जाएगा? जीरो। तो पीए की वैल्यू भी <coughs> कितनी आ जाएगी? जीरो। लेकिन अब जब मैं इधर की <coughs> तरफ जाऊंगा तो मेरा मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट बढ़ेगा, और जब मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट बढ़ेगा तो मेरा पार्शियल वेपर प्रेशर भी बढ़ेगा, और वो सीधा सीधा ये ढूंढ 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 ये देख रहे हैं, एकदम स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिला। कैसा मिला सर? स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिला। ठीक है, अब आप इस पॉइंट को फोकस करिए, ये पॉइंट को, ठीक है, इस पॉइंट को फोकस करिएगा। क्यों सर? इस ग्राफ को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, आ जाओ। हाँ सर, इस पॉइंट को फोकस करिएगा। क्यों सर? इस पॉइंट पे ध्यान से देखना, इस पॉइंट पे एक्स से कितना है, एक्स से कितना है, एक्स से कितना है सर? वन। अगर एक्स से वन है तो यहां अगर मैं वन रख दूंगा तो सर पी ए इक्वल्स टू क्या हो जाएगा? P naught A into one. That means P A किसके बराबर हो जाएगा सर? पी नॉट ए। मतलब सर इस पॉइंट पे जो मेरा पार्शियल वेपर प्रेशर है ए का, वो किसके बराबर हो गया सर? पी नॉट ए के बराबर। किसके बराबर हो गया? पी नॉट ए के बराबर। और सर रीजन भी है, रीजन भी है, क्यों हुआ? क्योंकि सर यहां पर मोल फ्रैक्शन कितना हो गया? वन। और सर एक बात बताइए, मैंने आपको पढ़ाया था अगर दो कंपोनेंट है X A plus X B और दोनों का सम कितना है? वन है, तो सर अब आप समझिए अगर एक्स ए वन हो गया, एक्स ए कितना हो गया? वन, तो भैया एक्स बी कितना हो जाएगा सर? जीरो। और अगर एक्स बी जीरो हो गया मतलब बी कुछ भी नहीं है, और अगर बी कुछ भी नहीं है तो पूरा दबदबा किसका है? ए का, मतलब सब कुछ ए हो गया। और जब सब कुछ ए हो गया तो भैया ए का फिर वेपर प्रेशर कितना आता है? प्योर वेपर प्रेशर। इसीलिए तो वो वैल्यू कितनी हो गई? पी नॉट ए हो गई। बात समझ रहे हैं मेरी? क्योंकि यहां पर एक्स ए कितना हो गया? वन। एक्स ए का वन होने का मतलब आप पूरा का पूरा कौन है? सॉल्वेंट है। और जब पूरा सॉल्वेंट है तो भैया वो आ गया प्योर वेपर प्रेशर, और प्योर वेपर प्रेशर कितना होता है? पी नॉट ए। बात समझे कि नहीं समझे? क्लियर हुई बात? अब मैं कहता हूं इधर भी एक लाइन खींच दो, इधर भी एक लाइन खींच दो, ये लो। <clears throat> तो ये जो मेरे को पॉइंट मिला ये क्या कहलाएगा? पी नॉट ए। और ये जो ग्राफ बना, ये ग्राफ पता है किसका बना है? देखो ये ग्राफ बना है <coughs> P A equals to P naught A into X A, इसका ग्राफ बनाइए। ये जो स्लोप जा रहा है ये किसका आ रहा है? P A equals to P naught A into X A. जैसे जैसे एक्स ए की वैल्यू बढ़ रही थी हमारा पी ए भी बढ़ता जा रहा था, और जैसे ही एक्स ए पूरा वन हो गया हमारा पी ए किसमें कन्वर्ट हो गया? पी नॉट ए, क्योंकि वहां पर पूरा प्योर कौन है हमारा? एक्स ए है। कौन है बेटा? एक्स ए। ठीक है, हमने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहां तक क्लियर है? पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, जल्दी स्क्रीनशॉट लो। <coughs> हो गया सर, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो अब सर ये थोड़ा मैं हटाने वाला हूं, स्क्रीनशॉट लिया ना, ये हटाऊंगा, ये हटाऊंगा, ये हटाऊंगा, ये हटाऊंगा, ये हटाऊंगा। ठीक है सर। सर आपने कहा था वेपर प्रेशर का ग्राफ बना रहे हैं, किसका प्रेशर का? वेपर प्रेशर, वो भी पार्शियल वेपर प्रेशर। सर आपने ए तो लिया है, अब बी का क्या करोगे? मैंने कहा बी का भी बनाना पड़ेगा। अगर मैंने यहां पर पीए लिया है तो यहां पर मेरे को क्या लेना पड़ेगा? पीबी लेना पड़ेगा। ठीक है सर, क्योंकि सर ग्राफ तो सबका बनेगा, किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकते। तो अब यहां पर कौन बढ़ेगा सर? पीबी बढ़ेगा। और किसके साथ ग्राफ बनाओगे सर? ए के साथ तो बनाओगे नहीं, क्योंकि प्रेशर जब बी का है तो मोल फ्रैक्शन भी किसके होंगे? बी के होंगे। तो ये लीजिए, नीचे मैंने क्या ले लिया? एक्सबी। अब समझो, इधर एक्स ए बढ़ रहा था, एक्सबी किधर बढ़ेगा? इधर बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? अब देखो एक और रीजन बताता हूं, बहुत इजी है, क्यों बढ़ेगा रीजन है सर। जब एक्स ए आपका वन था तो एक्स बी तो वहां <coughs> था नहीं, तो एक्स बी वहां कितना हो जाएगा? जीरो। लेकिन जब एक्स ए आपका जीरो था तो यहां पर एक्स बी कितना होगा? वन होगा बेटा, वन होगा। मतलब सर जिस डायरेक्शन में एक्स ए बढ़ता है उस डायरेक्शन में एक्स बी कम होता है, और जिस डायरेक्शन में एक्स ए कम होता है उस डायरेक्शन में कौन बढ़ता है? एक्स बी बढ़ता है। बात समझ गए? मतलब रिवर्स डायरेक्शन में कौन बढ़ेगा? एक्स बी। मतलब आपकी quantity of B, quantity of solute कहां बढ़ रही है? इधर। और क्वांटिटी ऑफ सॉल्वेंट कहां बढ़ रही है? इधर। इसलिए इसका ग्राफ ऐसा गया है। अब जब इधर पीछे आ रहा है तो इसका ग्राफ इधर बनेगा। अब समझो सर, फिर राउल्ट्स लॉ ने कुछ कहा था, मैंने कहा क्या कहा था? उनने कहा था <coughs> किसी भी लिक्विड का <coughs> जो पार्शियल वेपर प्रेशर होता है वो भैया P naught B into X B के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? P naught B into X B. मतलब जो उसका पार्शियल वेपर प्रेशर होगा वो उसके मोल फ्रैक्शन पे डिपेंड करेगा। मैंने कहा सही बात है सर, कोई गलत बात थोड़ी है। अगर मोल फ्रैक्शन बढ़ता जाएगा तो उसका पार्शियल वेपर प्रेशर भी क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। <coughs> और एक्स बी कहां बढ़ रहा है? इस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, तो इस डायरेक्शन में उसका वेपर प्रेशर बढ़ेगा, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? सर बिल्कुल बढ़ेगा। और जैसा ग्राफ इसका बना है वैसे ही ग्राफ उसका बनने वाला है। देखिए जरा, देखिएगा ध्यान से, ये ये किसका ग्राफ है सर? पीबी का। और देखिए जैसे जैसे मैं इधर आ रहा था तो कौन बढ़ रहा था? एक्सबी बढ़ रहा था। उसका ग्राफ भी देखिए बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा, ये पहुंच गए, यहां पर पहुंच गए। ठीक है, ये ग्राफ किसका है सर? सर पीबी वाले का है। ये ग्राफ किसका है? पीबी वाले का है। मतलब इस पे लिख दो PB equals to P naught B into X B. बात समझ पा रहे हैं? ये वाला ग्राफ किसका था? सॉल्वेंट। और ये वाला ग्राफ किसका है? सॉल्यूट। अब सर कुछ लोग कह रहे हैं सर आपने सॉल्यूट वाले को ऊपर तक ले गए, सॉरी सॉल्वेंट वाले को ऊपर तक ले गए, सॉल्यूट वाले को नीचे छोड़ दिया। मैंने कहा यार कोई दिक्कत नहीं है, आप चाहो तो बराबर भी ले आओ, लेकिन मैं ये मानता हूं सॉल्वेंट ज्यादा होता है। अगर सॉल्वेंट ज्यादा होता है तो उसका वेपर प्रेशर भी ज्यादा होगा, और सॉल्यूट कम मात्रा में होता है, इसलिए तो वो सॉल्यूट है, तो उसका वेपर प्रेशर भी क्या होगा, कम होगा ना। इसलिए मैंने सॉल्यूट वाले को नीचे रखा है, सॉल्वेंट वाले को कहां रखा है, ऊपर रखा है। बात समझ रहे हैं? अब समझो, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट सर, इस पॉइंट को फोकस करेंगे। कहोगे सर हम समझ गए इस पॉइंट का मतलब, आपने एक बार समझा दिया हम समझ जाते हैं। मैंने कहा ये वाला जो पॉइंट है, <coughs> इस पॉइंट पे एक्स कितना है सर? जीरो। दोनों का सम कितना होता है? वन। अगर एक्स ए जीरो है तो दैट मींस एक्स बी कितना हो जाएगा? वन। देखिए सर एक्स बी वन है, और जब एक्स बी वन हो गया दैट मींस पूरा सॉल्यूट सॉल्यूट है, और जब पूरा सॉल्यूट सॉल्यूट है तो प्योर हो गया, और जब प्योर हो गया तो उस टाइम पे वेपर प्रेशर को क्या बोलते हैं? पी नॉट बी। मतलब ये वाला जो पॉइंट है, ये पॉइंट आपका यहां पर बता रहा है क्या? ये पॉइंट यहां पर आपको बताएगा पी नॉट बी, और आपका ये इधर से ऐसा जा रहा है। बात समझ गए? बात समझ गए? ये मैक्सिमम है जो आपका पीए किसमें तब्दील हो गया, पीबी किसमें तब्दील हो गया, पी नॉट बी में। तो सर ये वाला जो ग्राफ है ये किसका ग्राफ बता रहा है? सॉल्वेंट का, सॉरी सॉल्यूट का। और ये वाला जो ग्राफ है ये किसका बता रहा है? किसका बता रहा है सर? किसका? किसका? ये वाला ग्राफ किसका है? सॉल्वेंट का। सर लेकिन हमें तो निकालना था पी सॉल्यूशन, हमें क्या निकालना था? पी सॉल्यूशन। तो भैया ये वाला ग्राफ तो सॉल्वेंट का हो गया, और ये नीला वाला ग्राफ किसका हो गया? सॉल्यूट का हो गया। सर पी टोटल तो आया नहीं, मैंने कहा आ गया, मैंने कहा आ गया, आप लोग ने ध्यान से देखा नहीं, आ गया है। सर कहां आया, हमें तो नहीं दिख रहा है। मैंने कहा दिखाऊं, मैंने कहा दिखाऊं, तो देखो पिंकी पोंकी से दिखाएंगे। देखो दोनों को मिला दो सर, ये दोनों को मिला दो, क्योंकि दोनों का मिक्सचर ही आपका पी टोटल होता है। ये वाला जो ऊपर लाइन दिख रही है यही है आपका पी सॉल्यूशन, क्या है सर? पी सॉल्यूशन जो होता है पीए प्लस पीबी। क्या होता है सर? पी सॉल्यूशन मतलब पीए प्लस पीबी। बात समझ में आई? तो ये है आपका कौन सा ग्राफ? Ideal solution का। किसका ग्राफ है सर? Ideal solution का, जो आपको पता होना चाहिए। क्लियर है यहां तक बात? इजी था, बहुत बहुत इजी था, इतना कोई टफ नहीं था इसको बनाने के लिए। बस ये दो दो पार्ट में बनाना पड़ेगा, ठीक है। क्या करेंगे? दो दो पार्ट में बनाना पड़ेगा। बहुत इजी ग्राफ था, इतने कोई टफ वाला ग्राफ नहीं था इसमें, ठीक है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर और बात करता हूं, जल्दी स्क्रीनशॉट लो। अच्छा हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? ग्राफ समझ में आया सर? मजेदार ग्राफ है, टेंशन बिल्कुल मत लो, ठीक है। अब मैं थोड़ा इसको क्लियर करता हूं एक बार जल्दी फटाफट। चलो समझ में आया ना ग्राफ? सर बढ़िया ग्राफ था, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, सारी चीज आपको बताने वाला हूं मैं। मैंने आपको बोला ही है सर, कोई ऐसी चीज नहीं है जो आपसे छूटेगी, जो चीजें आपसे नहीं बनने वाली, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है। मैं पूरा क्लियर इसलिए नहीं कर रहा हूं सर, मेरे को ग्राफ देखना था थोड़ा, तो ग्राफ बनाने का बहुत अच्छा तरीका था जो मैंने आपको <coughs> बता दिया है। अब इसको एक तरीके से और बना सकते थे सर, देखो कैसे सर। पहले आप सिर्फ पीए और एक्सए को लेके बना सकते थे। यहां पर एक्सए की वैल्यू वन थी, यहां पर एक्सए की वैल्यू <coughs> जीरो थी। अब देखो तो अपन जानते ही हैं कि अपन ने पढ़ा है पीए किसके बराबर होता है, P naught A into X A. अगर एक्सए बढ़ेगा तो भैया आपका पीए भी बढ़ेगा, तो आपको ग्राफ सीधा मिलना है आपको स्ट्रेट लाइन, ऐसा क्या मिलना है, स्ट्रेट लाइन। और ये वाला जो पॉइंट होगा जहां पर एक्सए की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, वन हो जाएगी। एक्सए की वैल्यू जब अपन यहां वन रख देंगे तो पीए किसके बराबर हो जाएगा सर, पी नॉट ए के बराबर। किसके बराबर हो जाएगा, <coughs> पी नॉट ए के बराबर। ये वाला क्या है, ये अपना पी नॉट ए। अब आप चाहते तो ऐसे ही ग्राफ आप सेकंड वाला बना लेते हैं, ठीक है। अब उसको थोड़ा सा उल्टा बना रहा हूं मैं, बन सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये अपना हो जाता पीबी, ठीक है, और नीचे हो जाता अपना एक्सबी। बस एक्सबी की बात होती, जब एक्स से जीरो था तो एक्सबी कितना होता जीरो, और जब एक्स से जीरो था तो एक्सबी कितना होता वन। इसमें भी आपको स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिलता। सेम चीज जो यहां लिखी है कि सर पीबी इक्वल्स टू हमने पढ़ा है P naught B into X B, और एक्स बी बढ़ेगा तो सर पीबी भी बढ़ेगा, मतलब यहां पे भी स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिलेगा, बस थोड़ा सा हमें उल्टे में मिलेगा, ऐसा मिलेगा। और ये जो है पॉइंट जहां पर एक्सबी कितना है वन है, तो एक्सबी को जैसे ही वन रखोगे तो पीबी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, पी नॉट बी। मतलब सर ये वाला जो पॉइंट कहलाएगा ये कहलाएगा पी नॉट बी, मतलब vapour pressure of pure solute, और ये कहलाता है vapour pressure of pure solvent. और दोनों ग्राफ को जोड़ दीजिए, जब दोनों ग्राफ को जोड़ दोगे तो सर ये ग्राफ आपके सामने आ जाएगा, दिख रहा है। बस इसी तरीके से आपको करना था। इसमें जैसे ये ग्राफ का अपन <coughs> वो कर देते हैं कि सर ये ग्राफ किसको रिप्रेजेंट करता है, PA equals to P naught A into X A. और ये ग्राफ किसको बताता है? PB equals to P naught B into X B. तो बस इन दोनों ग्राफ को आप जोड़िए, आपका ये ग्राफ बन जाएगा। और फिर दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर दीजिए, ये क्या कहलाएगा आपका पी सोल्यूशन, जो कि क्या होगा P A plus P B. क्या हो जाएगा sir? P A plus P B. तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए कि इस तरीके से भी अपन इस ग्राफ को बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम की बात इसमें नहीं आने वाली है। <coughs> क्लियर है? पक्का? चलो क्लियर है ना, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो चलो चलो, बहुत बढ़िया। <coughs> चलिए अब ये जो पी सॉल्यूशन था सर, ये पी सॉल्यूशन क्या है अपना? पी ए प्लस पीबी, या इसको एक और तरीके से <laughs> लिखा जा सकता है, लिख सकते हैं ना, यही था अपना main <coughs> Raoult's law. P solution equals to P naught A into X A, P naught B into X B, जिसमें ये पी नॉट ए क्या था अपना? Pure vapour pressure of solvent, और ये क्या था? Pure vapour pressure of solute. यही अपनी बात यहां पर हो रही थी, जो बात आपको समझनी है, जो बात आपको देखनी है, जिस बात पे अपन काम करने वाले <coughs> हैं। पक्का? कोई दिक्कत तो नहीं? क्लियर है? अच्छा, अब क्या होता है सर, कभी भी आपको अगर <coughs> पी सॉल्यूशन निकालना है, किसी भी एक पॉइंट पे निकालना है सर, बहुत इजीली निकाल सकते हैं, देख लो एक बार। जैसे मान लो इधर पे आपको निकालना है पी सॉल्यूशन, ठीक है। अब इधर पे पहले आप नीचे देखिए, नीचे क्या कहानी हो रही है इधर पे, नीचे इधर पे अगर आप देखें तो सर इसको थोड़ा सा और नीचे गिराइए, देखिए <clears throat> यहां जीरो था कौन, एक्स ए, अब यहां से एक्स ए बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, मतलब यहां पर एक्स ए कुछ होगा। लेकिन अगर आप पर एक्स बी को देखें तो एक्स बी इधर पे भी बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, तो बढ़ते हुए देखिए एक्स बी ज्यादा होगा और एक्स ए क्या होगा, कम होगा। एक्स बी क्या होगा सर, ज्यादा होगा और एक्स ए क्या होगा, कम होगा। मतलब आपने जो सोल्यूशन लिया है उसमें भैया आपका एक्स ए मतलब क्वांटिटी ऑफ सॉल्वेंट कम है और क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट कैसा है, ज्यादा है। तो फिर इस ग्राफ को मैं ऊपर लेके चला गया, ये पॉइंट आया सॉल्यूशन का, किसका आया, ये पॉइंट आया सॉल्यूशन का। अब इधर पे वेपर प्रेशर कैसे पता चलेगा, तो सर उसको कुछ मत करिए, इस वाली लाइन पे ले आइए, वर्टिकली इस लाइन पे ले आइए, तो ये जो वेपर प्रेशर आएगा, ये देखिए, ये जो मैं ऐसा बता रहा हूं ना, बड़ा सा मैंने ऐसे ब्लॉक टाइप का बनाया, ये जो वेपर प्रेशर आएगा इस टाइम पे जो आपने मिक्सचर्स को मिलाया है सॉल्वेंट और सॉल्यूशन को, ये उसके सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर होगा। अगर मान लो किसी और जगह पे निकालना है, मतलब मान लो आपको ऐसे पे निकालना है जिसमें सॉल्वेंट ज्यादा और सॉल्यूट के साथ कम हो, ये पॉइंट देखो, इस पॉइंट को देखो, <coughs> इस पॉइंट को देखो, इस पॉइंट को क्या देखना है सर, एक बार नीचे गिराओ। अब देखो सर एक्स से इधर बढ़ता है तो देखिए आपने इधर पे लिया, इधर पे एक्स से ज्यादा होगा और एक्स भी इधर बढ़ता है, लेकिन अभी थोड़ा बहुत ही बढ़ा है। मतलब ये ऐसा केस है जिसमें, अरे यार सर, ये एक ऐसा केस है जब आपका एक्स से ज्यादा है और एक्स भी क्या है, कम है। मतलब इस वाले पॉइंट पे अगर मैं चेक करूंगा तो सॉल्वेंट ज्यादा है और सॉल्यूट कैसा है, कम है। तो इस टाइम पे अगर आपसे कोई पूछे टोटल वेपर प्रेशर कितना होगा, तो मैंने कहा सर ऊपर ले जाइए, यहां से नीचे, ये दिख रहा है। अब ये वाला जो पॉइंट होगा ये इस टाइम पे बताएगा बेटा टोटल वेपर प्रेशर। आप चाहो तो इसको कहीं पे भी लाइन पे ले जाओ, या तो इधर पे ले आओ वर्टिकली या तो इधर पे ले आओ। मैंने कहा जो पास में आप उधर ले चलो, जो पास में है आप उधर ले चलो। अपन कौन से कलर से ले लें, आ, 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 इस बार कोई दूसरा लेते हैं, कौन सा कलर जल्दी बता दो यार, ये ले लो, इससे ले लेते हैं। अब इसको यहां ले आओ, ये देखिए ये जो मैंने ब्लॉक बनाया है ये इस बार आपका क्या होगा, vapour pressure of the solution. तो सर आप क्या कंसंट्रेशन मिला रहे हैं, किस किस मात्रा में आप सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिला रहे हैं, उस टाइम पे आप ग्राफ को ऊपर ले जाइए और कौन सी लाइन को टच करिए आपके पी सॉल्यूशन को, और वहां से एक वर्टिकल लाइन को आप हॉरिजॉन्टल, सॉरी वर्टिकल नहीं हॉरिजॉन्टल लाइन आप अपने प्रेशर्स पे मार दीजिए, आपको पता चल जाएगा कि सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर क्या होने वाला है। लेकिन वैसे कभी ग्राफ से <coughs> निकालने को आपको नहीं आता है, वो तो मैं आपको बता रहा था कि किस तरीके से आप ग्राफ से भी निकाल सकते हैं। आपको हमेशा क्वेश्चन निकालने को आता है, और अगर आपको याद हो तो इसके तो भैया डीपीपीज जा रहे हैं आपके पास, इन चीजों के डीपीपीज तो फटाफट आपके पास पहुंच रहे हैं। आप देख रहे हो कि भैया डीपीपीज में एक एक चर बढ़कर क्वेश्चंस करवा रहा हूं। पी नॉट ए ये वाले फॉर्मूले पे तो पूरे क्वेश्चंस करवा चुका हूं, अगर आपको याद हो तो करवा चुका हूं क्या नहीं? इसी पे तो क्वेश्चन चल रहे हैं अभी दो दिन से, चल रहे हैं क्या नहीं चल रहे हैं? पूरा का पूरा राउल्ट्स लॉ निपटा दिया है सर, पूरा का पूरा राउल्ट्स लॉ, पूरा राउल्ट्स लॉ चल रहा है। <coughs> वेपर प्रेशर आइडियल तक चल रहा है, आइडियल सॉल्यूशन पे भी बात हो रही है अभी कि आइडियल सॉल्यूशन क्या हो रहा है, है ना। कल के डीपीपी में यही हुआ था कि नहीं हुआ था कि आइडियल सॉल्यूशन कैसा है, क्या है, और ये आज मैंने आपको इसका ग्राफ बता दिया। तो सर मैंने आपको बोला है कंटेंट पढ़िए यहां पे, बढ़िया तरीके से नोट्स बनाइए, सब पढ़िए, कैसे सॉल्व करना है यहां सीखिए, और प्रैक्टिस करने के लिए आ जाइए लाइव पे, जो कब होता है साढ़े आठ बजे। कब होता है सर? साढ़े आठ बजे। आप लोग के लिए डीपीपी लेके मैं तैयार हूं, बस क्या आप करना चाहते हैं सॉल्व तो आ जाइए, क्योंकि अगर आप सॉल्व नहीं करेंगे सर दिक्कत हो जाएगी, इसलिए सॉल्व करना जरूरी है। पक्का कोई दिक्कत तो नहीं? ठीक है सर, तो एक बार नोट डाउन करो फिर आगे बात करते हैं। जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी जल्दी जल्दी। ठीक है सर, तो ये हो गया क्लियर। ये था सर अपना आज वेपर प्रेशर और मोल फ्रैक्शन के बीच का ग्राफ, और बढ़िया तरीके से समझाया सर कि आइडियल सॉल्यूशन के अंदर जो भी अपना ग्राफ होता है वो कुछ इस तरीके से दिखता है। मतलब अगर कोई भी सॉल्यूशन आइडियल होगा तो भैया वो इस ग्राफ को भी सेटिस्फाई करेगा और इस इक्वेशन को भी सेटिस्फाई करेगा, तभी ये दोनों नियम कानून मानेगा, तभी मैं उसको अच्छा बच्चा या अच्छा सॉल्यूशन बोलूंगा, और that is known as ideal solution.
क्या बोलेंगे अपन? Ideal solution. और अगर इन चीजों को नहीं मानता है तो उसको अपन क्या कहते हैं? नॉन आइडियल कहते हैं, जो कि आपको मिलने वाला है कब? अगली क्लास में। सर आइडियल हो गया है समाप्त, <coughs> समझ गए? आइडियल कर दिया है खत्म, आइडियल पे टेंशन नहीं लेना, ठीक है। तो आखिरी लाइन जो आपको कंक्लूड करके जा रहा हूं कि सर जो इस लॉ को फॉलो करेगा, इस लॉ का नाम क्या है? राउल्ट्स लॉ। जो इस ग्राफ को फॉलो करेगा, यह ग्राफ किसका है? Ideal solution का। सर इन दोनों को जो मान लेगा उसको अपन क्या बोलेंगे? Ideal solution. और जो इसको नहीं मानेगा वो आ जाता है सर नॉन Ideal solution. वो शैतान बच्चे जो बढ़िया ऐसे चलते हैं, जो बढ़िया यूं यूं कॉलर खोल के चलते हैं कि नहीं सर हम तो रूल्स नहीं मानेंगे, आपका स्कूल है तो क्या हुआ, हम बच्चे आते हैं तभी तो आपका स्कूल चल रहा है, इस तरीके का एटीट्यूड लेके चलते हैं। जो ये कहते थे राउल्ट्स लॉ, अरे तो <laughs> तुम फर्जी लोग हो, मेरे को मतलब नहीं है तुम लोगों से। तो उसके बारे में अपन आप बात करने वाले हैं अगले लेक्चर में, जिसका नाम होगा नॉन Ideal solution. बात क्लियर है? पक्का सब कुछ क्लियर हो गया? कंफर्म? ठीक है। तो एक बार सर कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए सर कि बढ़िया मजा <coughs> आया, बढ़िया चीजें समझ में आई हैं, क्लियर है? चलो तो <coughs> फाइनली हटाता हूं, ये लीजिए सर। अब एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोग के लिए, सर इंग्लिश मीडियम आप लोग के लिए लेके आ रहा है बहुत बढ़िया चीज, इलेवन ट्वेल्थ दोनों के लिए बहुत बढ़िया चीज लेके आ रहा है सर। ये बात को याद रखिए, सोचिए, देखिए, एक अद्भुत बैच चालू हो रहा है क्लास इलेवेंथ के लिए और ट्वेल्थ के लिए इंग्लिश मीडियम में। हिंदी मीडियम में तो चल ही रहा है और अब चालू हो रहा है सर इंग्लिश मीडियम में कौन सा बैच? अद्भुत बैच इलेवेंथ और ट्वेल्थ का। सर ये एक बैच क्रिएट होगा जिसमें काफी बच्चे होंगे, जिसको हम क्या-क्या चीजें साल भर में देंगे, पूरा कोर्स कैसे खत्म करवाएंगे, सारी इंफॉर्मेशन दी जाएगी आपको। क्या-क्या होगा देखिए, based on complete CBSE board syllabus, पूरा सीबीएसई बोर्ड को फोकस करा जाएगा, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे सीबीएसई बोर्ड का। वैसे आपको पता ही है कुछ भी मैं छोड़ता भी नहीं हूं, इसलिए सीबीएसई बोर्ड का सब कुछ आने वाला है। साथ ही साथ डाउट सॉल्विंग सेशन, सर हमेशा मैं आपके सामने रहूंगा, जो भी क्वेश्चन है सिर्फ लिख देना है सर, फटाक से सर बता दो अब क्या है ये बता दो। उसके बाद सर वन शॉट रिवीजन, जैसे मान लो आपका चैप्टर खत्म हो गया, चैप्टर खत्म हो गया, अब चैप्टर के बाद <coughs> क्विक रिवीजन चाहिए, बहुत जल्दी रिवीजन हो जाए तो वो होता है अपना <coughs> वन शॉट रिवीजन। उसके बाद आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। फिर टेस्ट एंड सॉल्यूशन, मान लो एक दिन मैंने एक टेस्ट की पीडीएफ डाली, आप लोग घर पे पूरा प्रॉपर दो घंटे एक घंटे में वो टेस्ट लिखेंगे। उसके दूसरे दिन मैं आपको डालूंगा उसकी क्या पीडीएफ आंसर की, और आंसर की में आपको अपने आंसर्स मैच करने हैं और आपको अपने रिस्पेक्टिव मार्क्स मेरे को बताने हैं। मतलब उधर आप देखेंगे सारी चीज और फिर दूसरी क्लास में अपन डिस्कस भी करेंगे वो टेस्ट में क्या गलतियां हुई, क्या दिक्कतें हुई और वो टेस्ट कितना आसान था। उसके बाद माइंड मैप वीडियोस कि किस तरीके से अप्रोच लगानी है क्वेश्चन में, किस तरीके से हर सिलेबस को, हर टॉपिक को, हर सब्जेक्ट को कैसे कैसे फॉरवर्ड करें कि आपको दिक्कत ना आए और समय से पहले आपका टॉपिक खत्म हो जाए। एमआईक्यूज, एमआईक्यूज का मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, बहुत तगड़े क्वेश्चन देने वाला हूं, समझ रहे हैं आप, <coughs> जो पेपर में आ चुके हैं, जो आ सकते हैं वो। उसके बाद एमसीक्यूज, क्योंकि मैंने आपको बोला था Chemistry के अंदर टोटल 18 एमसीक्यूज आ रहे हैं, तो वो 18 एमसीक्यूज के लिए अपन को ये एमसीक्यूज पढ़ना जरूरी है। फिर CBSE के सैंपल पेपर्स और सॉल्यूशन सब करवाए जाएंगे सर। इनको एक और नाम दिया जाता है मॉक टेस्ट, 3 घंटे का मॉक टेस्ट जिसमें आने वाला है मजा, ठीक है। और सर इसके बारे में <coughs> और जानकारी के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, आपको एक नंबर भी दिया है, आप बकायदा फोन उठाइए और लगाइए, घंटी बजाइए और सारी इंफॉर्मेशन ले लीजिए सर, क्योंकि लेट नहीं होना है। अगर छलांग लगानी है तो सबसे आगे आओ और लगा दो छलांग। बात समझ गए, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है, सारी चीज क्लियर हो रही है, इसलिए बने रहिए सर मेरे साथ और Magnet Brains के साथ, जो आपको प्रोवाइड करता है क्वालिटी कंटेंट। कौन सा कंटेंट? Quality content. आप सारे वीडियोस यूट्यूब पे तो देख ही रहे हैं, अगर आप चाहें तो इनको बढ़िया तरीके से आप Magnet Brains की वेबसाइट पे भी देख सकते हैं, प्लेलिस्ट के फॉर्म में सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। तो आज ये फाड़ू चैनल, <laughs> फाड़ू चैनल तो है ही, और इस पे जो ये फाड़ू लेक्चर आया था वो होता है समाप्त। कल मिलने वाले हैं एक और लेक्चर के साथ, कल मिलने वाले हैं एक और लेक्चर के साथ, और वो भी होने वाला है काफी धमाकेदार, इसलिए बने रहिए सर। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.